आपको हम लोमली के बारे में बताएंगे लोमली कितनी चालाख होशियार होती है। पक्षियों और कीरों जैसे चोटे जानवरों पर भोजन करते हैं। पक्षियों जैसे की लिनेक्स और बड़े शिकारी पक्षियों जैसे बाज और गिड़। इन प्राक्रितिक शत्रूओं में से केवल बिल्लिया रात्रिचे होती हैं जबकि अन्य दैनिक होती हैं। नतीजतन लोमडियों ने मुक्य रूप से रात के समय भोजन की तलाश करके शिकार के जोकिम को कम करने के लिए अनुकूलन किया है। लोमडियों के पास सुनने, सुन्धने और देखने की अत्यदिक विक्सित इंड्रिया होती हैं, जो उन्हें अपने परिवेश को गहराई से देखने और शिकार का पता लगाने में सक्षम बनाती हैं। वे अकेले जानवर हैं और आमतोर पर समूव नहीं बनाते हैं, हालाकि प्रजनन के मौसम के दोरान वे एक साथ आ सकते हैं। परिवेश की लोकप्रिय धारना के विप्रीद, वे बास्तव में चुनोति पूंग परिस्तितियों का सामना करने पर चतुरै और बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन करते हैं। विकर्ट परिस्थितियों में उनकी बहतर बुद्धि मत्ता और धैर्य अक्सर लोगों को आश्चर्य चकित कर देता है। लोमरिया बहुत सतर्कता दिखाती हैं और यदि उन्हें अपने मान्द के पास संभावित खत्रों की उपस्तिती का पता चलता है, तो वे अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपनी संतानों को स्थानांतरित कर देंगी। लोमरिया सामाजिक प्रानी है और आम तोर पर पारिवारिक संभूहों में रहती हैं। एक विशिष्ट लोमरिय परिवार में एक वयस्क जोड़ा और उनकी संताने होती हैं। ये जानवर आम तोर पर एक पत्नी संबंधों में संलगन होते हैं, अक्सर जीवन भर के लिए की साथी के साथ संभोग करते हैं. एक बार जब पिल्ले पैदा हो जाते हैं, तो माता-पिता दोनों सक्रिय रूप से उनकी देखभाल में भाग लेते हैं जब तक की वे स्वतंत्र नहीं हो जाते. लुमरियों के पास प्रभावशाली, घोसला निर्मान कोशल होता है और वे अक्सर अपना मांध भूमिगत या पेड़ों की खोहो में बनाते हैं. इन मांदों में जटिल संरचनाय हैं, जिन में कई मार्ग और कमरे शामिल हैं जो भोजन के लिए पर्याप्त रहने की जगह औ जमा करती हैं. जैसे जैसे तापमान गिरता है, वे वजन बढ़ाने और उर्जा संरहित करने के लिए अपने भोजन का सेवन बढ़ा देते हैं. कडाके की ठंड के दोरान, वे उर्जा बचाने और गर्म रहने के लिए अपनी गतिविधियों को सीमित कर देते हैं. लोमरिय को समझ कर और उनकी सराहना करके हम इन उलेखनी ये प्रानियों के प्रति गहरी प्रशंसा प्राप्त कर सकते हैं.